ओम शांति। आज की तारीख है सोलह दस दो हज़ार बाईस। आज बाबा की अव्यक्त मुरली है, जो कि तीन ग्यारह उन्नीस सौ बानवे में बाबा के द्वारा चलाई गई थी। aaj ki murli का शीर्षक है, रूहानी रॉयल्टी संपन्न आत्माओं की निशानी। रूहानी रॉयल्टी संपन्न आत्माओं की क्या निशानियां हैं, बाबा इस मुरली में हमें बता रहे हैं। आज बाप दादा चारों ओर के अपने रूहानी रॉयल फैमिली को देख रहे हैं। सारे कल्प में सबसे रॉयल आप आत्माएं हो। आज बाबा अपने रूहानी रॉयल बच्चों को देख रहे हैं और इस सारे कल्प में सबसे रॉयल आप आत्माएं हो। वैसे हद के राज्य अधिकारी रॉयल फैमिली बहुत गए हुए हैं, लेकिन रूहानी रॉयल फैमिली सिर्फ आप ही गए हुए हो। रूहानी रॉयल फैमिली आप ही गए हुए हो। आप रॉयल फैमिली की आत्माएं आदि काल में भी और अनादि काल में भी, वर्तमान संगम युग में भी रूहानी रॉयल्टी वाली हो। अनादि काल में स्वीट होम में भी आप विशेष आत्माओं की रूहानियत की झलक चमक सर्व आत्माओं से श्रेष्ठ है। बाबा कहते हैं अनादि काल में जब आप अपने स्वीट होम में थी, माना परम धाम में जब आप आत्माएं थी, तो भी आप विशेष आत्माओं की रूहानियत की झलक और जो आत्माएं हैं उनकी चमक से श्रेष्ठ है। आत्माएं सभी चमकती हुई ज्योति स्वरूप हैं, फिर भी आपकी रूहानी रॉयल्टी की चमक अलौकिक है। परम धाम में भी जब सब आत्माएं बाबा कहते हैं एक साथ रहती हैं, वहाँ पर भी आपकी जो रूहानी रॉयल्टी की चमक अलौकिक है। जैसे साकारी दुनिया में आकाश बीच सितारे सब चमकते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन कोई विशेष चमकने वाले सितारे स्वतः ही अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। लाइट होते हुए भी उन्हों की लाइट विशेष चमकती हुई दिखाई देती है। ऐसे अनादिकाल परमधाम में भी आप रूहानी सितारों की चमक अर्थात रूहानी रॉयल्टी की झलक विशेष अनुभव होती है। इसी प्रकार आदिकाल सतयुग अर्थात स्वर्ग में आप विश्व राजन की रॉयल फैमिली की अधिकारी बनते हो। इसी तरह से बाबा कहते हैं आप सतयुग में अर्थात स्वर्ग में आप आत्माएं विश्व राजन की, विश्व राजन कौन बनेंगे हमारे? लक्ष्मी नारायण। तो बाबा कहते हैं लक्ष्मी नारायण के विश्व राजन रानी, तो लक्ष्मी नारायण की रॉयल फैमिली के, उनकी जो फैमिली है, जो उनकी राज्य फैमिली है, उसके अधिकारी बनते हो। हर एक राजा की रॉयल फैमिली होती है।
हर राजा की रॉयल फैमिली होती है, उसके बाबा कहते हैं आप सब अधिकारी बनते हो। लेकिन आप आत्माओं की रॉयल फैमिली की रॉयल्टी व देव आत्माओं की रॉयल्टी सारे कल्प में और किसी रॉयल फैमिली की हो नहीं सकती। इतनी श्रेष्ठ रॉयल्टी चैतन्य स्वरूप में प्राप्त की है जो आपके जड़ चित्रों की भी कितनी रॉयल्टी से पूजा होती है। बाबा कहें आपने इतनी चैतन्य रूप से प्राप्त की है अपनी श्रेष्ठ रॉयल्टी कि आपके जड़ चित्र जब पूज्य पूज्य स्वरूप में होते हैं, इष्ट देव स्वरूप में, द्वापर में आपकी बाबा कहते हैं जो जड़ चित्र होते हैं, होते हैं ना द्वापर में बाबा कहते हैं किसी की गणेश के, किसी की हनुमान के, किसी की दुर्गा के स्वरूप में, तो कितनी पूजा बाबा कहते हैं कितनी रॉयल्टी से आपकी पूजा होती है। सारे कल्प के अंदर रॉयल्टी की विधि प्रमाण और कोई भी धर्म पिता, धर्म आत्मा या महान आत्मा की ऐसे पूजा नहीं होती। इस पूरे कल्प के अंदर, इस पूरे बाबा कहते हैं कल्प के अंदर किसी भी विधि, ऐसे भी कोई धर्म पिता हो, भल कोई धर्म पिता हो या कोई धर्म आत्मा हो, कितनी भी कोई धर्म पिता हो, धर्म आत्मा हो या महान आत्मा हो, उसकी ऐसे पूजा नहीं होती जैसे आपके पूज्य स्वरूप में आपकी पूजा होती है। तो सोचो जब जड़ चित्रों में इतनी पूजा है तो चैतन्य में कितने रॉयल फैमिली के बनते हो। तो इतने रॉयल हो, बाबा बच्चों से पूछते हैं इतने रॉयल बने हो आप? अभी संगम पर भी रूहानी रॉयल्टी अर्थात फरिश्ता स्वरूप बनते हो, रूहानी बाप की रूहानी रॉयल फैमिली बनते हो। तो अनादिकाल, आदिकाल और संगम युगी काल, तीनों काल में नंबर वन रॉयल बनते हो। रॉयल माना राजशाही, शाही बनते हो। कहते हैं ना बहुत शाही परिवार के हैं, राज परिवार के हैं ये। तो बाबा कहते हैं वो आप रॉयल आत्माएं हो, माना राज परिवार की हो, शाही आत्माएं हो। तो तीनों काल में number one royal, number one राजशाही बनते हो। ये नशा रहता है कि हम तीनों काल में भी रूहानी रॉयल्टी, रूहानी रॉयल्टी माना रूहानी राजशाही वाली आत्माएं हैं। इस रूहानी रॉयल्टी का फाउंडेशन क्या है? अब ये जो रूहानी राजशाही है इसका फाउंडेशन क्या है, माना इसका, इसकी जड़ क्या है? संपूर्ण प्योरिटी। अब इसकी फाउंडेशन माना इसकी नींव क्या है? ये इस रूहानी रॉयल्टी रह कैसे सकती है? कहते हैं ना नींव, नींव मजबूत हो किसी चीज़ की, तो फाउंडेशन माना नींव। तो बाबा कहें इसकी फाउंडेशन है, इसकी नींव ही है संपूर्ण प्योरिटी।
संपूर्ण प्योरिटी ही रॉयल्टी है, माना पूर्ण संपूर्ण पवित्रता ही रॉयल्टी है। तो अपने आप से पूछो, रूहानी रॉयल्टी की झलक आपके रूप से सबको अनुभव होती है? रूहानी रॉयल्टी की फलक हर चरित्र से अनुभव होती है। लौकिक दुनिया में भी अल्पकाल की रॉयल्टी ना जानते हुए भी चेहरे से, चलन से अनुभव होती है। बाबा कहते हैं लौकिक दुनिया में क्या होता है, जिसके पास बहुत पैसा होता है, बहुत राजशाही घराने के होते हैं, तो उनके चेहरे से वो एक रौब मालूम पड़ता है कि हाँ ये बहुत अच्छे घर से हैं, माना ये बहुत राजशाही परिवार के हैं। तो बाबा क्या उनके चेहरे से, चलन से मालूम पड़ती है। तो रूहानी रॉयल्टी गुप्त नहीं रह सकती, वो भी दिखाई देती है। तो हर एक नॉलेज के दर्पण में अपने को देखो, मेरे चेहरे पर चलन में रॉयल्टी दिखाई देती है, बस साधारण चेहरा साधारण चलन दिखाई देती है। जैसे सच्चा हीरा अपनी चमक से कहाँ भी छिप नहीं सकता, ऐसे रूहानी चमक वाले, रूहानी रॉयल्टी वाले छिप नहीं सकते। कई बच्चे अपने को खुश करने के लिए सोचते हैं और कहते भी हैं कि हम गुप्त आत्माएँ हैं, इसीलिए हमको कोई पहचानता नहीं है। समय आने पर आपे ही मालूम पड़ जाएगा। कई बच्चे कहते हैं अपने को खुश करने के लिए, बाबा कहते हैं कि हम तो गुप्त आत्माएं हैं, समय आने पर मालूम पड़ जाएगा। गुप्त पुरुषार्थ बहुत अच्छी बात है, लेकिन गुप्त पुरुषार्थी की झलक और फलक बार रूहानी रॉयल्टी की चमक औरों को अनुभव जरूर कराएगी। स्वयं स्वयं को चाहे कितना भी गुप्त रखें, लेकिन उनके बोल, उनका संबंध, संपर्क, रूहानी व्यवहार का प्रभाव उनको प्रत्यक्ष करता है। बाबा कहते हैं जो रूहानी रॉयल्टी वाले, रूहानी राजशाही वाली आत्माएं होंगी, उनका चाहे वो भले अपने आप को गुप्त रखें, लेकिन उनका व्यवहार, उनका चलन, उनकी झलक, उनकी फलक, ये सब चीज़ें उनके रूहानी व्यवहार को प्रभावित करता है, माना प्रत्यक्ष करता है। वो दिखता है कि ये रूहानी रॉयल्टी वाली आत्माएं हैं, जिसको साधारण शब्दों में दुनिया वाले बोल और चाल कहते हैं। तो स्वयं और स्वयं को प्रत्यक्ष नहीं करते, गुप्त रखते हैं, ये निर्माणता की विशेषता है। लेकिन दूसरे उनके बोल चाल से अनुभव अवश्य करेंगे। दूसरे कहें कि ये गुप्त पुरुषार्थी है, अगर स्वयं को कहते हैं कि मैं गुप्त पुरुषार्थी हूँ, तो ये गुप्त रखा या प्रत्यक्ष किया?
बाबा कहते हैं कहते हैं मैं गुप्त पुरुषार्थी हूँ, माना मैं गुप्त रूप से पुरुषार्थ कर रहा हूँ, मैं किसी को नहीं बताता हूँ, मैं अपना पुरुषार्थ बहुत गुप्त रूप से कर रहा हूँ, एक गुह्य तरीके से कर रहा हूँ। तो बाबा कहते हैं कह रहे हो गुप्त लेकिन बोल रहे हो मैं गुप्त पुरुषार्थी हूँ। ये गुप्त हुआ। बहुत पत्र में भी लिखते हैं कि हम गुप्त पुरुषार्थियों को निमित्त बनी हुई दादियाँ नहीं जानती हैं। बहुत से पत्र में लिखते हैं कि हम इस तरह से पुरुषार्थ कर रहे हैं, माना हम किसी को बताते नहीं हैं कि हम बाबा को याद कर रहे हैं, हम बाबा के लिए कुछ कर रहे हैं। तो कहते हैं उनको दादियाँ नहीं जानती हैं। वो कहते हैं हमको दादियाँ नहीं जानती हैं। तो बाबा कहें फिर भी ये देख लिखते हैं, देख लेना आगे हम क्या करते हैं, क्या होता है। तो ये गुप्त रहे या प्रत्यक्ष किया? बाबा कहते हैं, वो कहते हैं देख लेना हम आगे क्या क्या करते हैं, हमको भल दादियाँ नहीं जानती हैं, लेकिन देखना कि हम आगे क्या क्या करते हैं। तो बाबा कहीं गुप्त हुआ कि ये प्रत्यक्ष किया। गुप्त पुरुषार्थी अपने को गुप्त रखे ये बहुत अच्छा है, लेकिन फिर वर्णन नहीं करो, दूसरा आपको बोले, आप वर्णन नहीं करो कि आप गुप्त रूप से पुरुषार्थ कर रहे हो। तो बाबा क्या फिर दूसरा आपके बोले, इसको कहा जाता, जो अपने आप को ही कहे उसको क्या कहा जाता है? मियाँ मिट्ठू। तो मियाँ मिट्ठू बनना बहुत सहज है ना। तो क्या सुना? तो बाबा क्या क्या सुना? रूहानी रॉयल्टी। आप समझे रूहानी रॉयल्टी बाबा कहते हैं किसको कहते हो? रॉयल आत्माएँ सदा ही एक तो भरपूर संपन्न रहती हैं और संपन्नता की निशानी वे सदा तृप्त आत्मा रहती हैं, माना वे अतृप्त नहीं रहती हैं। तृप्त आत्मा हर परिस्थिति में हर आत्माओं के संबंध संपर्क में आते हुए जानते हुए संतुष्ट रहती है, चाहे कोई कितना भी असंतुष्ट करने की परिस्थितियाँ उसके आगे लाए, लेकिन संपन्न तृप्त आत्मा असंतुष्ट करने वाले को भी संतुष्टता का गुण सहयोग के रूप में देगी। ऐसी आत्मा के प्रति रहम दिलवन शुभ भावना और शुभकामना द्वारा उनको भी परिवर्तन करने का प्रयत्न करेंगे। रूहानी रॉयल आत्माओं का यही श्रेष्ठ कर्म है। जैसे स्थूल रॉयल आत्माएँ कभी भी छोटी-छोटी बातों में, छोटी-छोटी चीज़ों में अपनी बुद्धि या समय नहीं देती। जैसे जो स्थूल में रॉयल आत्माएँ होती हैं तो बाबा कहें वो छोटी-छोटी बातों में, छोटी-छोटी चीज़ों में अपना समय नहीं वेस्ट करती, देखते हुए भी नहीं देखती और सुनते हुए भी नहीं सुनती। ऐसे ही रूहानी रॉयल आत्मा किसी भी आत्मा की छोटी-छोटी बातों में जो रॉयल नहीं है उनमें अपनी बुद्धि व समय नहीं देंगी। दुनिया वाले कहते हैं कि रॉयल्टी अर्थात किसी भी हल्की बात में आँख नहीं डूबती। रॉयल्टी अर्थात किसी भी हल्की बात में, माना कोई भी छोटी मोटी बात में आँख नहीं डूबती।
रूहानी रॉयल आत्माओं के मुख से कभी व्यर्थ व साधारण बोल नहीं निकलेंगे। हर बोल युक्ति युक्त होगा। युक्ति युक्त का अर्थ है व्यर्थ भाव से परे, अव्यक्त भाव, अव्यक्त भावना, इसको कहा जाता है रॉयल्टी। इस समय की रॉयल्टी भविष्य की रॉयल फैमिली में आने के अधिकारी बनाती है। जब इस समय आप रूहानी रॉयल्टी में माना रूहानी राजशाही में रहेंगे तो बाबा कहते हैं इस समय की रॉयल्टी रॉयल फैमिली में, सतयुग में, राजघराने में आने की अधिकारी बनाती है। तो चेक करो वृत्ति रॉयल है। वृत्ति रॉयल अर्थात सदा शुभ भावना, शुभ कामना की वृत्ति से हर एक आत्मा से व्यवहार में आए। वृत्ति रॉयल अर्थात शुभ भावना, शुभ कामना की वृत्ति से हर एक आत्मा से व्यवहार में आए। रॉयल दृष्टि अर्थात सदा फरिश्ता रूप से औरों को भी फरिश्ता रूप देखें। कृति अर्थात कर्म में सदा सुख देना, सुख लेना। कृति अर्थात कर्म से भी, एक तो बाबा कहें रॉयल दृष्टि अर्थात सदा फरिश्ता स्वरूप से औरों को भी फरिश्ता देखना और स्वयं भी फरिश्ते स्वरूप में देखना। कृति अर्थात कर्म में सुख देना, सुख लेना। इस श्रेष्ठ कर्म के प्रमाण संपर्क में आए, ऐसे रॉयल बने हो कि बनना है। ब्रह्मा बाप के बोल और चाल, चेहरे और चलन की रॉयल्टी को देखा। बाबा बाबा कहते हैं ब्रह्मा बाबा के बोल चाल और चेहरे चलन की रॉयल्टी को देखा। आज बाबा का चित्र भी देखते हैं ब्रह्मा बाबा के, तो कितना रॉयल चेहरा लगता है, जैसे कितना कितनी सुंदर एक फरिश्ता स्वरूप बाबा का चेहरा लगता है। ऐसे फॉलो ब्रह्मा बाप। साकार को फॉलो करना तो सहज है ना, ब्रह्मा को फॉलो किया तो शिव बाबा को फॉलो हो ही जाएगा। एक को तो फॉलो कर सकते हो। बाप समान बनने के पॉइंट्स तो रोज़ सुनते हो। शिव बाबा के, बाबा कहते हैं बाबा के समान बनने के पॉइंट्स, बाबा कितने कितने पॉइंट्स रोज़ बताते हैं, रोज़ सुनते हो। सुनना अर्थात फॉलो करना, कॉपी करना तो सहज होता है ना, कि कॉपी करना भी नहीं आता। बाप दादा आज मुस्कुरा रहे थे कि मधुबन में आते हैं तो विशेष गुरुवार के दिन क्या करते हैं। एक तो विशेष गुरु मधुबन में आते हैं तो गुरुवार के दिन क्या करते हैं, एक तो भोग लगाते हैं और क्या करते हैं जो सिर्फ मधुबन में ही करते हैं, जीते जी मरने का भोग।
मधुबन में ही करते हैं। बाबा कहते हैं जीते जी मरने का भोग। आप सबने जीते जी मरने का भोग लगा लिया है। बाप दादा मुस्कुरा रहे थे कि जीते जी मरना कहकर मनाना तो सहज है। स्टेज पर बैठ गए, तिलक लगा दिया, मर गए। लेकिन जीते जी मरना अर्थात पुराने संस्कारों से मरना। ये है जीते जी मरना। कौन और कब मनाएंगे? बाबा कहते ये है जीते जी मरना। भोग लगा दिया, भंडारी में जमा कर दिया और जीते जी मरना हो गया। ये तो है बहुत सहज, लेकिन मर गए। बाप दादा सोच रहे थे कि पुराने संसार और पुराने संस्कार, इससे सदा के लिए संकल्प और स्वप्न में भी मरना मनाना, ऐसा जीते जी मरना कौन और कब मनाएंगे। अगर स्टेज पर बैठाते हैं तो सबके सब बैठ जाते हैं। बाबा कहते हैं स्टेज पे बैठाते हैं कि जीते जी मरना सीखो तो सब बैठ जाते हैं। स्टेज पर बैठना ये तो एक आम बात है, लेकिन बुद्धि को बिठाना इसको कहा जाता है यथार्थ जीते जी मरना मराना। जब मर गए मरना अर्थात परिवर्तन होना। तो बाबा क्या जब मर गए जीते जी मरना अर्थात परिवर्तन होना, तो ऐसा जीते जी मरना उसके लिए कितने तैयार होंगे कि सेंटर पर जाकर के कहेंगे कि क्या करें, चाहते नहीं थे लेकिन हो गया। बाबा कहते हैं ऐसे कितने तैयार होंगे, या सेंटर पर जाके कहेंगे कि बाबा कि दीदी या बहनों से कहेंगे सेंटर्स पे कि ऐसा करना तो नहीं चाहते थे, ऐसा हो गया, ऐसी गलती होना तो नहीं चाहती थी फिर भी हो गई। यहाँ तो जीते जी मरना मना कर जाते हैं। फिर जब कोई बात सामने आती है तो जिंदा हो जाते हो। ऐसे नहीं करना। यादगार में भी दिखाते हैं कि रावण का एक सर ख़त्म करते थे, दूसरा आ जाता था। यहाँ भी एक बात पूरी होती है तो दूसरी पैदा हो जाती है। फिर समझते हैं हमने तो रावण को मार दिया। जब रावण को मार दिया तो फिर बार बार कैसे जाता है, तो फिर ये सोचते हैं कि हमने तो रावण को मार दिया, फिर कहाँ से आ गया। लेकिन मूल फाउंडेशन को समाप्त ना करने के कारण एक रूप बदल दूसरे रूप में आ जाता है। फाउंडेशन को ख़त्म कर दो, माना उसकी जो नींव है, उसकी जड़ है, उसको ख़त्म कर दो, तो रूप बदल के माया वार नहीं करेगी, सदा के लिए विदाई ले लेगी। तो समझा बाबा कहते हैं क्या बनना है, रूहानी रॉयल्टी वाले। सदैव ये चेक करो कि हर कर्म रूहानी रॉयल परिवार के प्रमाण है।
जब 99% बोल, कर्म और संकल्प रॉयल्टी के हों, तब समझो भविष्य में भी रॉयल फैमिली में आएंगे। ऐसे नहीं सोचना कि हम तो आ ही जाएंगे, चलो संपन्न नहीं बने हैं तो एक परसेंट फ्री दे देते हैं, लेकिन 99% जब रॉयल्टी के, रूहानी रॉयल्टी के संस्कार होंगे, बोल होंगे और संकल्प नेचुरल होने चाहिए। बार बार माया से युद्ध ना करनी पड़े, नेचुरल संस्कार हो जाएं। बाबा के समान हमारे भी नेचुरल संस्कार हो जाएं। अच्छा, चारों ओर की रूहानी रॉयल्टी वाली रॉयल आत्माओं को सदा प्योरिटी द्वारा रॉयल्टी अनुभव कराने वाली आत्माओं को, सदा फरिश्ता स्वरूप के संस्कार को प्रैक्टिकल में लाने वाली आत्माओं को, सदा ब्रह्मा बाप को फॉलो करने वाली आत्माओं को, सदा श्रेष्ठ ब्राह्मण संसार में ब्राह्मण संस्कार अनुभव करने वाले रूहानी रॉयल परिवार को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों के रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग और नमस्ते। आज बाबा अव्यक्त बाप दादा से पर्सनल मुलाकात कर रहे हैं, तो बाबा कहें सेवा में बिजी रहो तो सहज माया जीत बन जाएंगे। जितना जितना बाबा की सर्विस में, सेवा में बिजी रखेंगे, ज्ञान मनन में बिजी रखेंगे, ज्ञान का दान करने में बिजी रखेंगे, तो माया, माया देखेगी ना बिजी है बुद्धि इसकी, तो माया तुरंत माया अटैक नहीं कर पाएगी, माना माया जीत बन जाएंगे। सदा अपनी शक्तिशाली वृत्ति से वायुमंडल को परिवर्तन करने वाली विश्व परिवर्तक आत्माएं हो ना। इस ब्राह्मण जीवन का विशेष ऑक्यूपेशन क्या है? इस ब्राह्मण जीवन का विशेष ऑक्यूपेशन माना व्यवसाय क्या है? अपनी वृत्ति से, वाणी से और कर्म से विश्व परिवर्तन करना। तो सभी ऐसी सेवा करते हो या टाइम नहीं मिलता है? वाणी के लिए समय नहीं है तो वृत्ति से, मनसा सेवा से परिवर्तन करने का समय तो है ना। बाबा कहते हैं वाणी से सेवा नहीं कर सकते, वाणी से बाबा का ज्ञान नहीं सुना सकते, तो मन से तो कर सकते हैं। मन से कैसे करेंगे? समान में स्थित होकर। जितना जितना हम बाबा को याद करते हैं तो बाबा की जो याद के वाइब्रेशंस हैं उससे भी सेवा होती है। सेवाधारी आत्माएं सेवा के बिना रह नहीं सकती। ब्राह्मण जन्म है ही सेवा के लिए, और जितना सेवा में बिजी रहेंगे उतना ही सहज माया जीत बन जाएंगे। तो सेवा का फल भी मिल जाए और माया जीत भी सहज बन जाए, डबल फायदा है ना।
जरा भी बुद्धि को फुर्सत मिले तो सेवा में जुट जाओ। वैसे भी पंजाब हरियाणा में सेवा भाव ज़्यादा है। बाबा कहते हैं जैसे ही थोड़ा सा भी फुर्सत मिले तो बाबा को याद करो, बाबा की याद, बाबा फरिश्ता बनकर सकाश दो। तो बाबा कहे जैसे भी समय मिले वैसे ही सेवा में लग जाओ। गुरुद्वारे में पंजाब हरियाणा में बाबा कहते हैं सेवा भाव ज़्यादा है। गुरुद्वारे में जाकर सेवा करते हैं। वह है स्थूल सेवा, ये है रूहानी सेवा। सेवा के सिवाय समय गंवाना नहीं है। निरंतर योगी, निरंतर सेवाधारी बनो। चाहे संकल्प से करो, चाहे वाणी से, चाहे कर्म से, अपने संपर्क से भी सेवा कर सकते हो। चलो मनसा सेवा करना नहीं आए, लेकिन अपने संपर्क से, अपनी चलन से भी सेवा कर सकते हो। ये तो सहज है ना। बाबा कहते हैं अगर मनसा से सेवा नहीं करनी आती तो अपने संपर्क से, अपने चलन से इतना रॉयल रूप, इतना शांत स्वरूप दिखाई दे, मैं आत्मा शांत स्वरूप हूँ। इस स्वधर्म में जब आप टिकते हो तो बाबा कहते हैं आपके चलन से भी, आपके चेहरे से सेवा होती है जब शांति की स्थिति में स्थित होते हो। तो चेक करो सदा सेवाधारी हैं या कभी-कभी के सेवाधारी हैं। अगर कभी-कभी के सेवाधारी नहीं होंगे तो राजभाग्य भी कभी-कभी मिलेगा। इस समय की सेवा भविष्य प्राप्ति का आधार है। कभी भी कोई ये बहाना नहीं दे सकते कि चाहते थे लेकिन समय नहीं। कोई कहते हैं शरीर नहीं चलता, टांगे नहीं चलती तो क्या करें। कोई कहते हैं कमर नहीं चलती, कोई कहते हैं टांगे नहीं चलती। तो बाबा कहें लेकिन बुद्धि तो चलती है ना। किसी की कमर नहीं चलती, किसी की पैर नहीं चलते, तो बाबा कहते हैं बुद्धि तो चलती है, तो बुद्धि द्वारा सेवा करो। आराम से पलंग पर बैठकर सेवा करो। अगर कमर टेढ़ी है तो लेट जाओ, लेकिन सेवा में बिजी रहो। बाबा कहें, अगर बाबा कहते हैं सेवा में बिजी रहो, भले लेट जाओ लेकिन सेवा में बिजी रहो। बिजी रहना ही सहज पुरुषार्थ है। बिजी रहना ही सहज पुरुषार्थ है, मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। बाबा कहते हैं जितना मन बुद्धि को बिजी रखेंगे यही आपका सहज पुरुषार्थ है। बार बार माया आए और भगाओ तो मेहनत होती है, युद्ध होती है। बिजी रहने वाले युद्ध से छूट जाते हैं। अगर बिज़ी रहेंगे, सर्विस में बिज़ी रहेंगे, सर्विस में अपने को व्यस्त रखेंगे तो माया की हिम्मत नहीं होगी आपके पास आने की। और जितना अपने को बिज़ी रखेंगे उतना ही आपकी वृत्ति से, आपकी बुद्धि से वायुमंडल परिवर्तन होता रहेगा।
कोई भी ब्राह्मण आत्मा ये नहीं सोच सकती कि क्या करें, वायुमंडल बहुत खराब है। खराब है तब तो परिवर्तन करते हो, खराब ही नहीं होगा तो क्या करेंगे, अच्छे को बदलेंगे क्या? तो बाबा कहते हैं खराब है तभी तो वायुमंडल को बदलते हो, तो कैसे? तो बाबा कहें विश्व परिवर्तक का काम है बुरे को अच्छा बनाना। आप सब विश्व परिवर्तक आत्माएं हो और हमारा काम क्या है? बुरे को अच्छा बनाना। तो बुरा होगा ही, बुरे को अच्छा बनाने वाले आप हो। विश्व परिवर्तन का कार्य किया है तब तो अब तक आपका गायन है। शक्तियों के गायन में आपकी कितनी महिमा करते हैं। जब शक्तियों की, माताओं की नवरात्रि में कितनी पूजा होती है, तो बाबा कहते हैं शक्तियों के गायन में आपका कितना गायन है। तो अपनी महिमा सुनते हुए खुशी होती है ना। अच्छा, वरदान है aaj ki murli से, सेवा का प्रत्यक्ष फल खाते एवरहेल्दी वेल्दी और हैप्पी रहने वाले सदा खुशहाल भव। जैसे साकार दुनिया में कहते हैं कि ताज़ा फल खाओ तो तन्दरूस्त रहेंगे, हेल्दी रहने का साधन फल बताते हैं। और आप बच्चे तो हर सेकंड प्रत्यक्ष फल खाने वाले हो। इसीलिए यदि आपसे कोई पूछे कि आपका हालचाल क्या है, तो बोलो हाल है खुशहाल और चाल है फरिश्तों की। तो बाबा ने कितनी अच्छी युक्ति बताई। बाबा कहते हैं अगर आपसे कोई पूछे कि आपका हाल चाल क्या है तो क्या कहना है? हाल है खुशहाल और चाल है फरिश्तों की। हम हेल्दी भी हैं, वेल्दी भी हैं, तो हैप्पी भी हैं। हम माना हेल्थ स्वस्थ भी हैं, धनवान भी, वेल्दी भी हैं। हमको इतना धन मिला है, अविनाशी ज्ञान रतन मिले हुए हैं और हम खुश भी हैं। ब्राह्मण कभी उदास हो नहीं सकते। स्लोगन है aaj ki murli से, पवित्र आत्मा ही स्वच्छता और सत्यता का दर्पण है। पवित्र आत्मा ही स्वच्छता और सत्यता का दर्पण है। आज के लिए विशेष सूचना है, आज मास का तीसरा रविवार है। शाम को साढ़े छः से साढ़े सात बजे तक सभी भाई बहन एक ही शुद्ध संकल्प परिवर्तन का लेते हुए विश्व परिवर्तन के महान कार्य में सहयोगी बने। अनुभव करें कि बाप दादा के मस्तक से शक्तिशाली किरणें निकलकर मेरी भृकुटी पर आ रही हैं और वही किरणें मेरे द्वारा अपने निजी संस्कारों का परिवर्तन करते हुए संसार परिवर्तन का कार्य कर रही हैं। ओम शांति।